एक बार की बात है, जंगल में एक बकरी अपने बच्चे के साथ रहती थी, उसका नाम गोलू था, वो बहुत सरा रहती था, उसे खेलना बहुत पसंद था, एक दिन वो खेलते खेलते जंगल की ओर चला जाता है, काफी देर बिताने के बाद गोलू दिखता नहीं है, ये दे गोलू कहा हो, तभी पीछे से गोलू आ जाता है, और कहता है, मा, मैं यहां हूं, बकरी उसे देख कर कहती है, गोलू मैंने तुम से मना किया था की, इस तरफ मत आया करो, किसी दिन तुम खुद भी फसोगे, और मुझे भी फसादोगे, अगले दिन गोलू फिर से जंगल चला जाता है जैसे ही वो जंगल में जाता है उसे एक भेडिया मिलता है भेडिये को देखकर गोलु घबरा जाता है भेडिया उसको खाने के लिए उसके पास आता है जैसे ही भेडिया उसके पास आता है अचानक बकरी अपने दोस सिकारी कुत्ते के साथ आती है जैसे ही सिका कुटा जोड से भोगता है तो भीडिया डड़कर भाग जाता है और गोलू बज जाती है इस कहानी से हमें क्या सीख सीखने को मिलती है हमें हमेशा अपने से बड़ों की बात माननी चाहिए बड़े लोग जो कहते है हमारे भले के लिए कहते है